बच्चों, किसी भी देश की सरकार अपने देश की आर्थिक स्थिति का पता लगाने के लिए क्या करती है? वो राष्ट्रीय आय की गणना करती है, यानी कि उस देश के साल भर की राष्ट्रीय आय क्या है। गत वर्ष से उसकी तुलना करके ये पता लगाती है कि उसमें वृद्धि हुई है या कमी हुई है, और इस तरह से इस बात का आकलन कर लिया जाता है कि देश विकसित हो रहा है, विकास की ओर आगे बढ़ रहा है या उन्नति की ओर अभी भी अग्रसर नहीं हो पा रहा है। तो राष्ट्रीय आय के अंतर्गत इसकी बहुत सी अवधारणाएँ हैं जिन्हें हम इन अध्यायों में देखेंगे। सबसे पहले हम सामान्य शब्दों में राष्ट्रीय आय क्या है ये जानेंगे। राष्ट्रीय आय के बारे में हम ये कह सकते हैं कि एक देश में एक वर्ष के अंदर उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का जो मूल्य होता है वो कुल मूल्य ही राष्ट्रीय आय कहलाता है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसके आ, आ, कुछ अर्थ हम अगर विश्लेषण करें, इनको अलग-अलग करके निकालें तो हम देखते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर राष्ट्रीय उत्पाद भी इसको कहा जा सकता है, क्योंकि कुल उत्पादन की बात हमने कही यहाँ पर कुल वस्तुओं और कुल सेवाओं के उत्पादन की। दूसरा हम इसको यहाँ पे राष्ट्रीय लाभांश भी कह सकते हैं और तीसरा हम इसको यहाँ पर राष्ट्रीय व्यय भी कह सकते हैं। क्या कारण है ये सब नाम देने के, आगे हम और विस्तार से जानेंगे। और फिलहाल हम देखते हैं कि राष्ट्रीय आय की जो परिभाषा है उसे हमने दो भागों में बांटकर यहाँ अध्ययन किया है। पहला जो भाग है वो परंपरागत परिभाषाओं का है और दूसरा जो भाग है वो आधुनिक अर्थशास्त्रियों के द्वारा दी गई परिभाषाओं का है। तो आइए देखते हैं कि वे कौन-कौन से अर्थशास्त्री हैं जिन्होंने परंपरागत परिभाषा के अनुसार इसके अर्थ को अभिव्यक्त किया है। तो यहाँ पे हम देखते हैं प्रोफेसर मार्शल, प्रोफेसर पीगू और प्रोफेसर फिशर की परिभाषा। ये तीनों ही अर्थशास्त्री ऐसे हैं जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि राष्ट्रीय आय के संबंध में इन्होंने जो परिभाषाएं दी है वो कहीं ना कहीं परंपरागत विचारधारा पर आधारित है। और इन तीनों अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं को हम पृथक-पृथक करके इनका अध्ययन, विश्लेषण और इनकी विशेषताओं का अध्ययन जब हम करेंगे तो हम राष्ट्रीय आय और उसके महत्व को और अधिक अच्छे से समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्शल की परिभाषा क्या है।
प्रोफेसर मार्शल के अनुसार किसी देश का श्रम एवं पूंजी उस देश के प्राकृतिक साधनों पर कार्य करते हुए प्रतिवर्ष भौतिक एवं अभौतिक वस्तुओं एवं सभी प्रकार की सेवाओं का जो शुद्ध योग उत्पन्न करते हैं, उसे ही उस देश के शुद्ध वार्षिक आय अथवा राष्ट्रीय लाभांश कहते हैं।
तो आपने देखा कि मार्शल ने जो परिभाषा दी है, अगर हम उस परिभाषा का बारीकी से विश्लेषण करें तो कुछ बातें जो निकल कर आती है, कुछ बिंदु जो हमारे पास निकल कर आते हैं जिनके आधार पर हम राष्ट्रीय आय के अर्थ को और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, वो सारे बिंदु इस प्रकार हैं। सबसे पहले यहाँ पर इन्होंने जो बात कही है उसके अंतर्गत कहा है कि राष्ट्रीय आय की गणना वार्षिक आधार पर की जाती है। जैसे कि हमने इसके मीनिंग में भी जाना था कि किसी देश की एक वर्ष की जो आय होती है, तो यहाँ पर आ, मार्शल का भी ये मानना है कि ये जो राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है वो किसी एक वर्ष विशेष की होती है। अब क्योंकि हम भारत में जो हमारा वित्तीय वर्ष है वो एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक होता है, तो इसी वित्तीय वर्ष के आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना की जा सकती है। वैसे ही दूसरा हम देखते हैं कि राष्ट्रीय आय यहाँ पर जब कुल उत्पादन में से मशीनों की टूट-फूट और घिसावट व्यय को हमको यहाँ पर घटाना पड़ता है जब हम राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं। तीसरी महत्वपूर्ण बात ये निकल कर आती है कि इसमें विदेशी विनियोग से प्राप्त जो विशुद्ध आय होती है, क्योंकि हमने विदेशों में विनियोग किया है, जो पैसा लगा है विदेशों में वो कहीं ना कहीं अपने देश के भीतर का ही पैसा है, तो वहाँ से हमको जो आय प्राप्त होती है वो भी हम राष्ट्रीय आय के अंतर्गत उसको हम जोड़ लेते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात ये निकल कर आती है कि निःशुल्क सेवाओं को इसमें शामिल नहीं करना चाहिए। यानी कि जैसे अगर कोई डॉक्टर है या टीचर है, ये अपने घर में अगर अपने बच्चों को या किसी बीमार व्यक्ति को निःशुल्क सेवा देते हैं तो इसमें जो उसका मूल्य बनता है वो जो मूल्य है वो राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। अगली बात जो मार्शल की परिभाषा से निकल कर आती है वो ये है कि व्यक्तिगत संपत्ति और सार्वजनिक संपत्ति से प्राप्त आय को इसमें शामिल नहीं किया जाना चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं कि इन्होंने ये भी कहा है कि राष्ट्रीय आय की परिभाषा उत्पादन के आधार पर, क्योंकि यहाँ पर हमने बात कही कि वर्ष भर में वस्तु और सेवाओं का उत्पादन, उपभोग और वितरण को हमने यहाँ पर अलग रख दिया है, केवल उत्पादन को यहाँ पर महत्वपूर्ण स्थान दिया है। तो हम ये कह सकते हैं कि मार्शल की परिभाषा में उन्होंने भी यहाँ पर राष्ट्रीय आय की गणना के लिए उत्पादन को विशेष महत्व दिया है। इसी तरह हम देखते हैं कि यहाँ पर हमने जो मार्शल की परिभाषा देखी थी वो समझने में भी काफ़ी सरल है और बोधगम्य है। अब मार्शल की परिभाषा के जिस तरह से इनकी कुछ विशेषताएं हैं, वैसे ही इनके साथ अर्थशास्त्रियों ने इनकी परिभाषाओं की बहुत सी आलोचनाएं भी की है। तो आइए देखते हैं कि मार्शल ने राष्ट्रीय आय के संबंध में जो परिभाषाएं दी हैं उनकी आलोचना किस प्रकार की गई।
सबसे पहले यहाँ देखा गया है कि राष्ट्रीय आय की ठीक ठीक गणना करने में कुछ ना कुछ कठिनाई होती है। वस्तु और सेवाओं के उत्पादन की बात की गई, लेकिन किन किन वस्तुओं को शामिल किया जाए, किन किन सेवाओं को शामिल किया जाए, किन को शामिल ना किया जाए, ये कुछ भ्रांतियाँ बनी रही। तो ये कहा जा सकता है कि कैलकुलेशन में ठीक ठीक गणना करने में कहीं ना कहीं दिक्कत बनी रहती है। दूसरे इसकी आलोचना इस आधार पर की जा सकती है, यहाँ इन्होंने कहा है कि मौद्रिक मूल्यांकन इसका आधार होना चाहिए, यानी कि मुद्रा में ही जिनका जिनकी वैल्यू को हम कर ज्ञात कर सके केवल उनको ही राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल किया जाना चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है कि कुछ देशों में ज़रूरी नहीं कि केवल मुद्रा विनिमय ही प्रचलित हो, कई बार जब वस्तु विनिमय प्रणाली भी प्रचलित होती है तो वहाँ पर वस्तु विनिमय के अंतर्गत जो उत्पाद या क्रय विक्रय किया गया उनके मूल्य को इसमें शामिल करने से अलग कर दिया जाता है, तो सही सही आकलन राष्ट्रीय आय का नहीं हो पाता है। तो ये भी एक कमी बताई जा सकती है मार्शल के द्वारा दी गई परिभाषा में। इसी तरह इन्होंने कहा है कि वस्तु और सेवाओं की जो गणनाएं हैं अंतिम वस्तु के आधार पर की जाए, इस तरह से किसी प्रकार के शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है। तो ये ऐसा एक कारण बन सकता है जहां पर किसी भी वस्तु या सेवा की दोहरी गणना या डबल बार बार उसको हम लिख दें, ऐसी संभावना हमेशा बनी रहती है। लेकिन फिर भी बहुत सी आलोचनाओं के बाद भी हम ये कह सकते हैं कि मार्शल की जो परिभाषा है वो सैद्धांतिक के साथ साथ व्यवहारिक रूप से यानी व्यवहार में लाने योग्य भी, यानी काफ़ी अच्छी परिभाषा उन्होंने राष्ट्रीय आय के संबंध में दी है। अब ऐसे ही परंपरागत अर्थशास्त्रियों में जो दूसरे अर्थशास्त्री है प्रोफेसर पीगू, उन्होंने क्या कहा है राष्ट्रीय आय के संबंध में, आइए पीगू की परिभाषा को देखते हैं।
प्रोफेसर पीगू के अनुसार राष्ट्रीय आय किसी देश की वस्तुनिष्ठ आय का वह भाग है जिसे मुद्रा में मापा जा सकता है। इसमें विदेशों से प्राप्त आय भी शामिल रहती है।
तो आपने देखा कि प्रोफेसर पीगू ने राष्ट्रीय आय के संबंध में किस तरह से अपने विचार व्यक्त किए हैं। इनकी परिभाषाओं का अगर विश्लेषण किया जाए तो राष्ट्रीय आय के बारे में जो कुछ महत्वपूर्ण बिंदु सामने निकल कर आते हैं वो कुछ इस प्रकार से हो सकते हैं। जैसे कि इन्होंने कहा है कि केवल उन्हीं वस्तुओं को शामिल किया जाए जिन्हें मुद्रा के रूप में मापा जा सकता है। तो कहीं ना कहीं मार्शल की भी ऐसी विचारधारा थी कि, और वैसे ही पीगू की भी विचारधारा है कि उन्हीं वस्तुओं और उन्हीं सेवाओं को राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल किया जाए जिन्हें हम मौद्रिक रूप से जिनका मूल्यांकन कर सकते हैं। लेकिन इस मौद्रिक मूल्यांकन के आधार पर यह भी कहा जा सकता है कि प्रोफेसर पीगू ने मुद्रा के रूप में राष्ट्रीय आय के मूल्यांकन की बात कही तो उनका ऐसा कहना राष्ट्रीय आय की गणना को कहीं ना कहीं आसान बना देता है।
अगला जो बिंदु यहाँ पर हमको देखने को मिलता है वो है कि मौद्रिक मूल्यांकन के कारण हमने जैसे कि देखा कि गणना जो हुई वो सरल हो गई और साथ ही इनकी परिभाषा से एक और बा, बात स्पष्ट हो जाती है कि कहीं ना कहीं अगर हम मार्शल की परिभाषा और पीगू की परिभाषा की दोनों की तुलना करें तो पीगू की जो परिभाषा है वो मार्शल की परिभाषा के अपेक्षाकृत सरल है। अब अगर हम इनकी आलोचनाओं की बात करें तो कुछ अर्थशास्त्रियों ने इनकी परिभाषाओं की आलोचना भी की है। जैसे ये कहा जा सकता है कि विकसित देश के लिए ये उपयुक्त है, लेकिन अविकसित या विकासशील देशों के लिए कहीं ना कहीं अनुपयुक्त है, क्योंकि पीगू ने अपनी परिभाषा में राष्ट्रीय आय की गणना के लिए केवल मौद्रिक मूल्यों को ही शामिल किया है, लेकिन जो अविकसित या विकासशील देश होते हैं वहाँ पर मुद्रा विनिमय के साथ साथ वस्तु विनिमय भी प्रचलन में रहती है, यानी कि वस्तु के बदले वस्तु को प्राप्त करना, इस तरह की कुछ विनिमय पद्धतियाँ भी प्रचलन में रहती है। तो वहाँ पर फिर यहाँ उत्पादन का मूल्य राष्ट्रीय आय में जोड़ पाना ये असंभव सी बात हो जाती है। इसलिए कहा जा सकता है कि विकसित देशों के लिए तो पीगू की परिभाषा सरल है, सही है, लेकिन अविकसित विकासशील देशों के लिए कहीं ना कहीं उनकी परिभाषा के आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना करना कठिन हो जाएगा। दूसरी एक बात निकलकर सामने आती है कि केवल मुद्रा से ही विनिमय संभव नहीं है, जिसे हमने अभी देखा। हालांकि मौद्रिक विनिमय को शामिल किया गया और वो सही भी है कि मुद्रा के रूप में भी हम वस्तु या सेवा का सही सही मूल्यांकन हम कर पाते हैं, लेकिन कई बार ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न होती है कि हमेशा मौद्रिक विनिमय कर पाना संभव नहीं बन पाता है। तीसरी एक अगर हम यहाँ पर इनकी आलोचना की बात करें तो हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं आ, इनकी परिभाषा में भी जिन बातों का उल्लेख किया गया है, चाहे वो मौद्रिक रूप में मूल्यांकन का हो या अन्य किसी बात पर, लेकिन इनकी जो परिभाषाओं में कहीं ना कहीं अनिश्चितता बनी हुई है, ऐसा माना है अन्य अर्थशास्त्रियों ने। अब पीगू की परिभाषा के बाद जो एक अन्य परंपरागत विचारधारा के अर्थशास्त्री है प्रोफेसर फिशर, तो आइए देखते हैं कि प्रोफेसर फिशर ने राष्ट्रीय आय की गणना के संबंध में अपनी परिभाषा किस प्रकार दी है।
प्रोफेसर फिशर के अनुसार राष्ट्रीय आय में केवल वे सेवाएं ही शामिल की जाती हैं जो अंतिम उपभोक्ताओं को प्राप्त होती हैं, चाहे वे उनके भौतिक अथवा मानवीय वातावरण से प्राप्त हुई हों। इस प्रकार एक पियानो अथवा ओवरकोट जो मेरे लिए एक वर्ष बनाया गया है, वह इस वर्ष की आय का भाग नहीं है, बल्कि वह पूंजी में वृद्धि मात्र है। केवल वे सेवाएं आय हैं जो इन वस्तुओं से मुझे इस वर्ष प्रदान की गई हैं।
तो आपने देखा कि फिशर की जो परिभाषा है वो थोड़ी सी मार्शल और पीगू की परिभाषा से हटकर है। उन्होंने उत्पादन पर बहुत ज़्यादा ज़ोर ना देकर उपभोग पर ज़ोर दिया है। उनका मानना है कि हम वर्ष में जो वस्तुएँ उत्पन्न होती हैं, उनका उत्पादन होता है, केवल वहाँ तक या उस तक सीमित ना रहे, बल्कि हम ये देखें कि उपभोग कितना हुआ है। यानी कि यहाँ पर जो कुछ बिंदु निकल कर आते हैं उनके आधार पर हम कह सकते हैं कि इन्होंने उपभोग को आधार माना है, क्योंकि इन्होंने माना है कि वास्तव में एक वर्ष में जो उत्पादित वस्तुएँ हैं उसका कितना प्रतिशत भाग या कितना जो उपभोग है वो उपभोक्ताओं के द्वारा किया गया, इसके आधार पर राष्ट्रीय आय की कैलकुलेशन की जाए। दूसरी एक बात ये निकल कर आती है कि यहाँ पर वर्ष के कुल उत्पादन को नहीं बल्कि उत्पादित वस्तुओं के उपभोग को इन्होंने कहा है कि उपभोग को शामिल किया जाना चाहिए। यानी उत्पादन एक अलग चीज़ है, उत्पादन तो हो गया, लेकिन सिर्फ उत्पादन के आधार पर हम ये नहीं कह सकते कि इतनी राष्ट्रीय आय है, बल्कि ये देखना होगा कि लोगों ने उपभोग कितना किया और उपभोग पर जितना व्यय किया है उस व्यय के आधार पर ये माना जाएगा कि राष्ट्रीय आय की स्थिति क्या है। उसी तरह एक बिंदु ये भी हो सकता है कि आर्थिक कल्याण के विचार के अनुकूल है। इनकी जो परिभाषा है वो आर्थिक कल्याण के विचार के अनुकूल है, क्योंकि उपभोग की जो प्रक्रिया है वो कहीं ना कहीं किसी देश के लोगों के जीवन स्तर से प्रभावित होती है। तो यहाँ पर अगर राष्ट्रीय आय का तुलनात्मक अध्ययन करना भी हो तो उत्पादन के आधार पर ना किया जाए बल्कि उपभोग के आधार पर किया जाए। यानी कि ये देखा जाए कि गत वर्ष देश के लोगों ने उपभोग पर कितना व्यय किया और इस वर्ष कितना व्यय किया, और इस आधार पर तय किया जाए कि क्या आर्थिक कल्याण हो पा रहा है या नहीं। तो इस तरह इन्होंने उत्पादन से ज़्यादा विशेष महत्व उपभोग को दिया है। इसी तरह हम कह सकते हैं कि इनकी जो परिभाषा है फिशर की, ये काफ़ी तार्किक और वैज्ञानिक है। इस पर तर्क वितर्क किया जा सकता है कि बात कहीं ना कहीं सही भी लगती है कि लोगों के पास जो आय है और उसको वो उपभोग पर खर्च करते हैं, तो कहीं ना कहीं यही आंकड़ा वो आंकड़ा है जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि लोगों का जीवन स्तर ऊंचा उठा है या नहीं, यानी देश विकास विकसित हो रहा है या नहीं। हालांकि फिशर की परिभाषाओं में काफ़ी विशेषताएं हैं, मार्शल और पीगू से काफ़ी हटके है फिशर की परिभाषा, लेकिन फिर भी कुछ अर्थशास्त्रियों ने फिशर की परिभाषा की भी आलोचना की है। आइए देखते हैं कि कौन-कौन से बिंदुओं के आधार पर फिशर की परिभाषा की आलोचना की जा सकती है। तो यहाँ हम देखते हैं कि व्यवहारिक दृष्टिकोण से दोषपूर्ण है, क्योंकि हम बात करते हैं वस्तु और सेवाओं के उत्पादन के कुल मूल्य की, और हम जो उसमें कैलकुलेशन करते हैं, प्लस माइनस करते हैं, वो सारे जो पॉइंट्स होते हैं वो कहीं ना कहीं उत्पादन से संबंधित होते हैं। तो अगर हम उपभोग के आधार पर राष्ट्रीय आय की कैलकुलेशन करें तो कहीं ना कहीं गणना दोषपूर्ण हो जाएगी, यानी कि व्यवहार में लाना काफ़ी कठिन लगता है।
दूसरा, इसकी आलोचना यह कहकर की जा सकती है कि उपभोग का अनुमान लगाना कहीं ना कहीं कठिन होता है। हम उत्पादन का एक अनुमान लगा सकते हैं, उत्पादन के आ, सही आंकड़े जो है वो हमको आसानी से प्राप्त हो जा हो पाते हैं, लेकिन उपभोग का अनुमान लगाने में कहीं ना कहीं कठिनाई होती है। साथ ही एक बात ये भी देखने को मिलती है कि उपभोग को आधार अगर माना जाए तो गणना करने में कठिनाई आती है। आ, क्यों कठिनाई आती है? क्योंकि ये कहा जा सकता है कि उपभोग का क्षेत्र जो होता है वो काफ़ी विस्तृत होता है। उत्पादक जो होते हैं वो कम होते हैं, लेकिन उपभोक्ता तो पूरा का पूरा देश है, तो एक बड़े क्षेत्र का अध्ययन कर पाना मुश्किल लगता है। इसलिए ये भी इसलिए भी ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं जब हम उपभोग को आधार मानकर जब कैलकुलेशन करते हैं तो गणना कठिन हो जाती है। अब हमने देखा कि मार्शल का क्या कहना है राष्ट्रीय आय के बारे में, फिशर का क्या कहना है और पीगू का क्या कहना है। अगर इन तीनों की परिभाषाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया जाए या फिर ये बात कही जाए कि तीनों में से कौन सी परिभाषा उपयुक्त है, तो ये कहना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा कि किस परिभाषा को सर्वश्रेष्ठ माना जाए। क्योंकि अगर मार्शल और पीगू की परिभाषाओं को देखा जाए तो दोनों ने माना है कि वस्तु और सेवाओं का जो उत्पादन होता है एक वर्ष के अंतर्गत होता है, किसी देश के अंतर्गत होता है, तो ये सारी जो कैलकुलेशन इसके साथ की जाती है वो राष्ट्रीय आय की गणना का आधार बनती है। कहीं ना कहीं व्यवहारिक रूप से बिल्कुल सही प्रतीत होती है। अगर फिशर की परिभाषा का अध्ययन किया जाए तो उनकी परिभाषा को भी नकारा नहीं जा सकता, क्योंकि ये बात भी वास्तव वास्तव में सही है कि उपभोक्ता का अगर स्तर, उसके आय का स्तर अगर बढ़ रहा है, अगर उसका खर्च जो है वो बढ़ रहा है, वो ज़्यादा खर्च कर रहा है साल दर साल, मतलब कहीं ना कहीं वो आर्थिक कल्याण को प्रदर्शित कर रहा है, तो इसको उपभोग को ही आधार माना जाए तो ये कह पाना काफ़ी कठिन हो जाएगा कि किसकी परिभाषा उपयुक्त है। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि तीनों अर्थशास्त्रियों की परिभाषा और उनका राष्ट्रीय आय के प्रति जो दृष्टिकोण है वो अपने आप में अपनी जगह सही है। लेकिन फिर भी अगर व्यवहार में लाने योग्य किसी परिभाषा को या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि समझने योग्य सरल परिभाषा और बोधगम्य परिभाषा अगर कही जाए तो मार्शल की परिभाषा को यहाँ पर श्रेष्ठ माना जा सकता है। क्योंकि एक चीज़ हमने यहाँ पे ये भी देखी कि मार्शल की परिभाषा के आधार पर बहुत से बिंदु जो हमारे सामने निकल के आए राष्ट्रीय आय के संबंध में, उन सभी बिंदुओं का विश्लेषण करके कहीं ना कहीं हम राष्ट्रीय आय के बारे में एक बहुत अच्छा उसका विश्लेषण कर पाते हैं और उसके अर्थ को हम बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। कुल मिलाकर हम ये भी कह सकते हैं कि तीनों जो अर्थशास्त्री है उनके दृष्टिकोण से परिभाषाएं अलग अलग रूप से महत्वपूर्ण है। जैसे अगर हम ये कहें कि अगर हमें देश के आर्थिक कल्याण के आधार पर हमको राष्ट्रीय आय की गणना करनी हो तो मार्शल की परिभाषा उपयुक्त है, या फिर हम कह सकते हैं कि यदि राष्ट्रीय आय का केवल मौद्रिक रूप से मूल्यांकन करना हो तो हमने देखा कि पीगू की परिभाषा उपयुक्त रहेगी। इसी तरह से हम कह सकते हैं कि अगर राष्ट्रीय कल्याण का सिर्फ पता लगाना हो तो वहाँ पर उपभोग के आधार पर फिशर की परिभाषा उपयुक्त रहेगी। तो कुल मिलाकर किसी भी अर्थशास्त्र की परिभाषा को नकारा नहीं जा सकता और साथ ही साथ अलग-अलग दृष्टिकोण से, अलग-अलग उद्देश्य से तीनों ही अर्थशास्त्र की परिभाषाओं को महत्वपूर्ण माना जा सकता है। ये तो बात रही जो परंपरागत अर्थशास्त्री थे उनके विचारधाराओं की। अब अगर हम बात करें कि आधुनिक अर्थशास्त्रियों ने किस तरह से राष्ट्रीय आय की परिभाषा दी है, तो हम देखते हैं कि आधुनिक अर्थशास्त्रियों के अंतर्गत यहाँ पर प्रोफेसर साइमन की परिभाषा आती है और दूसरी यहाँ पर हम जो परिभाषा देखेंगे वो होगी केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के अंतर्गत जो राष्ट्रीय आय की परिभाषा दी गई है वो क्या है। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि प्रोफेसर साइमन कुजनेट्स ने आ, क्या परिभाषा दी है राष्ट्रीय आय के संबंध में।
प्रोफेसर साइमन कुजनेट्स के अनुसार राष्ट्रीय आय किसी देश की उत्पादन व्यवस्था में एक वर्ष के भीतर प्राप्त होने वाली वस्तुओं एवं सेवाओं का वह विशुद्ध उत्पादन है जो अंतिम उपभोक्ताओं को प्राप्त होता है अथवा देश की पूंजी स्टॉक में वृद्धि करता है।
तो आपने देखा कि प्रोफेसर साइमन ने राष्ट्रीय आय के संबंध में जो परिभाषा दी है उससे जो महत्वपूर्ण बिंदु निकल कर आते हैं वो कुछ इस प्रकार हो सकते हैं। इन्होंने भी माना है कि एक वर्ष की अवधि के अंतर्गत जो आय होती है उसकी कैलकुलेशन को राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाना चाहिए। दूसरा इन्होंने ये माना है कि वस्तु एवं सेवाओं का विशुद्ध उत्पादन यानी कि जो अतिरिक्त जो व्यय होते हैं या जो घिसावट होती है संपत्तियों की उनको हटाकर जो विशुद्ध उत्पादन बचता है उसको शामिल किया जाना चाहिए। और तीसरी एक बात जो इन्होंने मानी है कि अंतिम उपभोक्ता तक जो पहुंच होती है उसके आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना की जानी चाहिए। अब दूसरी अगर हम आधुनिक परिभाषाओं की बात करें तो यहाँ हम देखते हैं केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की परिभाषा। आइए देखते हैं केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने अर्थशास्त्र की क्या परिभाषा दी है।
केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के अनुसार राष्ट्रीय आय किसी देश के सामान्य निवासियों द्वारा एक लेखा वर्ष में मजदूरी, लगान, ब्याज तथा लाभ के रूप में अर्जित साधन आय का योग है।
तो आपने देखा कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ने राष्ट्रीय आय के बारे में जो परिभाषा दी है उसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु सामने निकल कर आते हैं और जिनके आधार पर हम राष्ट्रीय आय को और अच्छे से समझ सकते हैं। सबसे पहली बात ये पता चलती है कि यहाँ पर राष्ट्रीय आय का संबंध किसी राष्ट्र विशेष से, किसी पर्टिकुलर किसी देश के लिए, किसी राष्ट्र के लिए राष्ट्रीय आय की बात की जा रही है।
दूसरा यहाँ पर एक विशेषता निकल के आती है कि एक वर्ष की अवधि के लिए जो भी उनका वित्तीय वर्ष है, कुछ केवल उस एक वर्ष की अवधि में के लिए राष्ट्रीय आय की कैलकुलेशन यहाँ पर की जाती है। तीसरी जो बात निकल कर आती है वो हम देखते हैं कि उन वस्तुओं एवं सेवाओं का को यहाँ पर हम शामिल करते हैं जिनका विनिमय मूल्य होता है, यानी कि जैसे अभी तक हमने देखा कि मौद्रिक रूप में जिनको व्यक्त किया जा सके उन्हीं वस्तुओं और उन्हीं सेवाओं के मूल्य को इसमें शामिल किया जाता है। साथ ही एक बात और निकल कर आती है कि यहाँ पर क्योंकि उन्होंने विशुद्ध उत्पादन, वस्तु और सेवाओं के विशुद्ध उत्पादन की बात कही है, तो विशुद्ध वो तभी कहलाएगा जब उसमें से कुछ व्यय जो होते हैं, जैसे घिसावट संबंधी जो व्यय होते हैं, संपत्तियों पे मूल्यह्रास संबंधी जो व्यय होते हैं, जब वो घटा दिए जाएं तो जो हमको प्राप्त होगा वो विशुद्ध आय होगी। तो यहाँ पर उन्होंने ये एक महत्वपूर्ण बात और अन्य अर्थशास्त्रियों से बिल्कुल अलग बात कही है कि विशुद्ध आय को शामिल किया जाना चाहिए। वैसे ही हम इनकी परिभाषा के आधार पर यह भी बोल सकते हैं कि प्रत्येक वस्तु और सेवाओं के मूल्य को एक बार शामिल किया जाना चाहिए, यानी कि सावधानी रखनी चाहिए कि कहीं किसी वस्तु या सेवा के मूल्यांकन की दोहरी गणना तो नहीं की जा रही है। तो आपने देखा कि किस प्रकार विभिन्न अर्थशास्त्रियों की अलग-अलग परिभाषाओं के आधार पर हम राष्ट्रीय आय के बारे में काफ़ी कुछ जान चुके हैं कि राष्ट्रीय आय वास्तव में है क्या। अब हम इसकी अवधारणाओं को देखेंगे और इसके आधार पर हम देखेंगे कि राष्ट्रीय आय की कैलकुलेशन किस प्रकार की जाती है और वास्तव में जब हम राष्ट्रीय आय की कैलकुलेशन करते हैं तो उसके अंतर्गत हम बहुत सारे छोटे-छोटे जो तथ्य होते हैं उनको भी उसी कैलकुलेशन के अंदर हम ज्ञात कर लेते हैं। तो राष्ट्रीय आय की अवधारणा में जो सबसे पहला महत्वपूर्ण बिंदु है वो है सकल घरेलू उत्पाद, जिसके बारे में आप अक्सर न्यूज़ चैनल में अपने आसपास अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से सुनते होंगे। जीडीपी, कई बार हम ये सुनते हैं कि जीडीपी बढ़ गई, जीडीपी घट गई, तो क्या है ये जीडीपी? सकल घरेलू उत्पाद यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन जीडीपी। यहाँ पर इसका सीधा-सीधा अगर अर्थ हम देखें तो यहाँ हम देखते हैं कि जीडीपी जो है, जीडीपी से तात्पर्य एक लेखा वर्ष के अंतर्गत एक देश में, यानी एक देश की सीमा में उत्पादित समस्त वस्तु और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य से होता है। यहाँ ध्यान रखने योग्य बात यह है कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, सिर्फ अपने देश में उत्पादित वस्तु और सेवाओं की बात ही यहाँ पर की गई है। अब अगर हम जीडीपी के इस अर्थ के आधार पर विश्लेषण करके इसकी विशेषताओं को देखें तो शायद हम जीडीपी को और अधिक अच्छे से समझ पाएंगे। तो आइए देखते हैं इसकी विशेषताएं।
सबसे पहली बात तो ये कि सकल मतलब इसमें घिसावट व्यय और मूल्यह्रास शामिल है। जैसे अभी हमने बात कही थी विशुद्ध, यानी कि उसमें से हम घिसावट या मूल्यह्रास को जब माइनस कर देंगे तो वो हो जाएगा शुद्ध, लेकिन अगर माइनस नहीं किया हुआ है उसके पहले का है तो वो कहलाएगा सकल। तो जब हम जीडीपी की बात करते हैं, सकल घरेलू उत्पाद की बात करते हैं, तो ये सकल रहता है, अभी भी ये ग्रॉस है, अभी इसमें से घिसावट व्यय या फिर जो मूल्यह्रास होता है वो इसमें से अभी घटा नहीं है। दूसरी एक चीज़ निकल कर सामने आती है कि इसमें दोहरी गणना से बचने के लिए वस्तु और सेवाओं के केवल अंतिम मूल्य जो उनका होता है उसी को शामिल किया जाता है। तीसरी एक बात निकल कर आती है कि इसमें पुरानी वस्तुओं के विक्रय की राशि को शामिल नहीं किया जाता। पुरानी वस्तु यानी कि हमने जब एक वर्ष की हम बात कर रहे हैं तो जिस चालू वर्ष के लिए हम कैलकुलेशन कर रहे हैं केवल उसी चालू वर्ष की संपत्ति और दायित्व यानी जो भी विक्रय हुआ है संपत्तियों का उसके आधार पर हम राष्ट्रीय आय की गणना करेंगे। पिछले वर्षों में जो क्रय विक्रय हुए हैं उनको हम इसके अंतर्गत शामिल नहीं करेंगे। वैसे ही एक चीज़ हमको यहाँ ये देखने मिलती है कि स्व उपभोग के लिए किया गया उत्पादन, या हम ये कह सकते हैं कि खुद काबिज मकानों पर आरोपित किराया, इसमें जो लाभ प्राप्त होता है, इसमें जो आय होती है वो भी राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं की जाएगी। अब अगली जो इसके बारे में एक धारणा बनती है वो ये भी है कि जीडीपी देश की घरेलू सीमा से संबंधित अवधारणा है, यानी कि केवल और केवल एक देश के भीतर उत्पादित वस्तु और सेवाओं के संबंध में इसके बारे में हम कह सकते हैं। अगला एक ये बात यहाँ पे निकल के आती है कि विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय को इसमें शामिल नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं घरेलू उत्पादन की। एक बात और यहाँ पर समझ में आती है कि इसमें क्योंकि ये घरेलू उत्पाद की हम बात कर रहे हैं तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनको शामिल नहीं किया जाएगा। वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं? यहाँ हस्तांतरण भुगतान, पूंजीगत लाभ और अवैधानिक अगर क्रियाएं हैं जो वैधानिक नहीं है कानून के दृष्टिकोण से, उनसे जो इनकम होती है, आय होती है किसी को, तो उसको भी राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाएगा। तो ये कुछ अवधारणाएं हैं जीडीपी के संबंध में। वास्तव में जीडीपी ही एक ऐसा बेस है, एक ऐसा आधार है जिसके आधार पर हम अन्य अवधारणाओं को जानने का प्रयास करते हैं। जैसे अगली जो राष्ट्रीय आय की अवधारणा है वो है जीएनपी। जीएनपी यानी कि ग्रॉस नेशनल प्रोडक्शन, जिसे हम कह सकते हैं सकल राष्ट्रीय उत्पाद। अगर हम दोनों को कंपेयर करें जीडीपी और जीएनपी, तो यहाँ पर सिर्फ डोमेस्टिक और नेशनल का ही डिफरेंस हमको देखने को मिलता है। यानी कि एक जगह घरेलू की बात की जाती है जो सिर्फ एक देश की सीमा के भीतर आ, के वस्तु और सेवाओं के उत्पादन की बात करता है, और दूसरा डोमेस्टिक की जगह नेशनल वाली बात की जाती है जिसके अंतर्गत पूरे देश में जो वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होता है उसको शामिल किया जाता है। कहीं ना कहीं एक कंफ्यूजन सा बना रहता है कि घरेलू मतलब देश के अंदर और राष्ट्रीय मतलब देश के अंदर, लेकिन फिर भी इसमें कुछ अंतर है। कुछ चीज़ें ऐसे हमको यहाँ पे दिखाई देती है जिससे पता चलता है कि दोनों अपने आप में कुछ अलग हैं। तो अगर हम बात करें जीएनपी की, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका सीधा सीधा अर्थ हम कह सकते हैं कि देश के अंदर और देश के बाहर के निवासियों द्वारा सृजित। देश के कुछ लोग हैं जिनको देश की नागरिकता प्राप्त है, लेकिन देश के बाहर वो कुछ आय अर्जित कर रहे हैं, तो उसको भी हम जीएनपी की कैलकुलेशन में जोड़ देंगे, जबकि जीडीपी में हम वैसा नहीं करते हैं। तो एक तो ये अंतर है। अब यहाँ पर अगर हम इसके फॉर्मूले की बात करें तो वो फॉर्मूला होता है G N P equal to G D P plus N F I A, यानी जी डी पी जो पहले था वो तो रहेगा ही, प्लस इसमें विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जो होती है वो भी साथ में जुड़ जाती है। बस इतना ही अंतर हम इसमें कह सकते हैं कि जब जीडीपी में हम विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय को भी जोड़ दें तो वो जीएनपी बन जाता है। यहाँ पर हम विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय क्या है, इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि देश के निवासियों द्वारा विदेश में जो आय अर्जित की जाती है, यानी नागरिकता उनको अपने देश की प्राप्त है लेकिन आय उन्होंने विदेश में अर्जन किया है, वहाँ पे जो आय होती है उस पूरी आय में से अगर हम विदेशी निवासियों द्वारा देश में अर्जित की गई आय, यानी निवास वो निवासी वो बाहर के हैं, दूसरे देश के हैं, लेकिन उन्होंने अपने देश में आय अर्जित की है, तो दोनों को अगर हम घटा देते हैं, माइनस कर देते हैं, तो जो बैलेंस बन जाता है वो एन एफ आई ए यानी विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय कहलाता है। अब यहाँ पर जब हम एन एफ आई ए की कैलकुलेशन करेंगे तो हम देखेंगे कि कई बार वो निगेटिव भी आता है, यानी कि माइनस में आंसर आता है, और कई बार पॉजिटिव आता है। तो क्या होते हैं निगेटिव और पॉजिटिव आने के मीनिंग्स, एक बार हम इसको देख लेते हैं। यहाँ हम ये कह सकते हैं कि अगर पॉजिटिव यानी प्लस आंसर आया है तो हम ये कह सकते हैं कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो है वो सकल घरेलू उत्पाद से अधिक है। और अगर निगेटिव यानी ऋण में आंसर आया तो हम ये कह सकते हैं कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो है वो सकल घरेलू उत्पाद से कम है। अब सकल राष्ट्रीय उत्पाद की मीनिंग को जानने के बाद अगर हम इसकी विशेषताओं पर एक नज़र डालें तो शायद हम सकल राष्ट्रीय उत्पाद को और अधिक अच्छे से समझ पाएंगे। आइए देखते हैं कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि इसमें जो सकल राष्ट्रीय उत्पाद है यानी कि जो जी जी एन पी है उसमें घिसावट व्यय को नहीं घटाया गया है।
क्योंकि अभी तक ग्रॉस है वो अभी नेट नहीं हुआ है तो उसमें घिसावट को यहाँ पर नहीं घटाया गया है। और दूसरी बात यहाँ पर होती है कि केवल चालू वर्ष का उत्पाद, यानी जिस वर्ष की हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, जिस चालू वर्ष के बारे में हम गणना कर रहे हैं, केवल उसी वर्ष के व्यय को हमको वहाँ पर कैलकुलेशन में शामिल करना है। या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि इसके अंदर पुरानी वस्तुओं का क्रय विक्रय या कंपनी के अंश, शेयर कोई या बॉन्ड्स हैं या फिर क्रय विक्रय से संबंधित कुछ है या फिर दस बेरोजगारी भत्ता है, वृद्धावस्था पेंशन है, ये सब आय के अंदर अगर इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये जो कैलकुलेशन होगी वो केवल चालू वर्ष से संबंधित होगी। दूसरा हम यहाँ पे कह सकते हैं कि केवल अंतिम वस्तु और सेवाओं का मूल्य यहाँ पर शामिल किया जाना चाहिए। एक इसका बहुत महत्वपूर्ण कारण ये भी है ताकि दोहरी गणना से बचा जा सके। अगला जो एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी निकल कर आती है वो ये है कि यहाँ पर निःशुल्क सुविधाओं को शामिल नहीं किया जाना चाहिए। जैसे अभी हमने राष्ट्रीय आय के बारे में देखा कि कोई डॉक्टर है, अगर वो अपने घर में किसी को सेवा देता है, किसी का ट्रीटमेंट करता है तो वो निःशुल्क करेगा। कोई टीचर है, अब घर में किसी को बच्चे को पढ़ाता है तो वो निःशुल्क देगा। तो ये जो सेवाएँ हैं, हालांकि वर्ष में उत्पादित सेवाएं सेवाओं के अंतर्गत आती हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि वो निःशुल्क दी गई हैं तो इस तरह की सेवाओं का जो मूल्य है उनको राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं करना है। अगला जो अगली जो बात निकल कर आती है वो सबसे महत्वपूर्ण है, जो हमने अभी तक की परिभाषाओं में बहुत विशेष रूप से इसको जाना है कि केवल एक वर्ष से संबंधित अवधि जो है वो केवल एक वर्ष की होनी चाहिए। और साथ ही गैर कानूनी ढंग से जो जैसे हमने अभी इसकी विशेषताओं में भी देखा था कि अवैध रूप से अगर कोई कमाई की गई है, कोई आय अर्जित की गई है, तो वहाँ पर उस आय को यहाँ राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल नहीं किया जाएगा। हमने सकल घरेलू उत्पाद और सकल राष्ट्रीय उत्पाद के बारे में जाना। मेन जो इसका डिफरेंस है उसके बारे में हम देखा, लेकिन इसके साथ साथ बहुत से डिफरेंस है इसमें। तो आइए देखते हैं कि जीडीपी और जीएनपी में क्या अंतर है।
सकल घरेलू उत्पाद अथवा सकल राष्ट्रीय उत्पाद में अंतर। सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी से अभिप्राय एक देश की घरेलू सीमा में उत्पादित अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग से है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद से अभिप्राय एक देश के सामान्य निवासियों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं व सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग से है। सकल घरेलू उत्पाद एक भौगोलिक धारणा है, अतः इसका संबंध देश की घरेलू सीमा से है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद एक राष्ट्रीय धारणा है, अतः इसका संबंध देश के सामान्य निवासियों से है।
बाज़ार कीमत सकल घरेलू उत्पाद बराबर P into G plus P into S होगी, जबकि सकल राष्ट्रीय उत्पाद GDP plus NFIA होगा। सकल घरेलू उत्पाद के मूल्य में विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जोड़ने पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद का मूल्य प्राप्त होता है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद के मूल्य में विदेशों से प्राप्त साधन आय घटाने पर हमें सकल घरेलू उत्पाद का मूल्य प्राप्त होता है। सकल घरेलू उत्पाद में यदि विदेशों से प्राप्त साधन आय ऋणात्मक है तो इसका मूल्य सकल राष्ट्रीय उत्पाद के मूल्य से अधिक होगा। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में यदि विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय धनात्मक है तो इसका मूल्य सकल घरेलू उत्पाद के मूल्य से अधिक होगा।
इन अंतरों के आधार पर हमने जीडीपी और जीएनपी को काफ़ी हद तक समझ लिया है। अब हम देखते हैं कि जीडीपी और जीएनपी की व्यवहारिक रूप से इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाती है।
दी गई सूचनाओं के आधार पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद तथा सकल घरेलू उत्पाद की गणना कीजिए। यहाँ कुछ मदें दी गई हैं और वस्तु और उनका मूल्य करोड़ में दिया गया है, जैसे उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन 5000, पूंजीगत वस्तुओं का उत्पादन 3500, उपभोक्ता एवं पूंजीगत सेवाओं का उत्पादन 1500, निर्यातित वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य 1000, आयातित वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य 800। यहाँ हमको क्योंकि सकल राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात करना है और सकल राष्ट्रीय उत्पाद का हमारा जो फॉर्मूला है वो है संपूर्ण घरेलू उत्पाद प्लस निर्यात माइनस आयात। अब क्योंकि यहाँ पर सकल घरेलू उत्पाद में उपभोक्ता और पूंजीगत वस्तुओं एवं सेवाओं का मौद्रिक मूल्य होता है, इसलिए हम सबसे पहले संपूर्ण घरेलू उत्पाद की कैलकुलेशन यहाँ कर लेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो संपूर्ण घरेलू उत्पाद है उसके अंदर हम सबसे पहले उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन 5000, फिर पूंजीगत वस्तुओं का उत्पादन 3500 और फिर उसके बाद उपभोक्ता एवं पूंजीगत सेवाओं का उत्पादन 1500 शामिल करेंगे। तो इस प्रकार कुल मिलाकर संपूर्ण घरेलू उत्पादन जो है वो 10,000 करोड़ रुपए हो जाएगा। अब क्योंकि हमको यहाँ पर जी एन पी कैलकुलेशन करना है तो G N P equal to G D P plus E minus I जो हमने पहले देखा था, सकल राष्ट्रीय उत्पाद बराबर संपूर्ण घरेलू उत्पाद प्लस निर्यात माइनस आयात होगा। इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर हमने देखा कि जीडीपी हमने कैलकुलेट कर लिया है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन, सकल घरेलू सकल घरेलू उत्पाद, ये दस हजार करोड़, और उसके बाद हमने एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जो है वो यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है एक हज़ार और आठ सौ। इसे जब हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा G N P gross national production is equal to ten thousand plus one thousand minus eight hundred. तो ये जी एन पी यानी कि ग्रॉस नेशनल प्रोडक्शन हो जाएगा दस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए। यहाँ जब हमको जीडीपी की कैलकुलेशन करनी होगी तो क्योंकि हमने फॉर्मूला देखा कि जीडीपी जो है वो कैलकुलेट होता है सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से आयात और निर्यात के अवशेष को घटाकर। तो हम आयात और निर्यात का अवशेष यहाँ पर देख रहे हैं कि दोनों में जो बैलेंस आ रहा है आयात और निर्यात में, आयात 800 और निर्यात 1000, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि शेष जो आ रहा है वो 200 का वहाँ पर डिफरेंस आ रहा है, जो कि हम आयात निर्यात का अवशेष मानेंगे और सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से इसको हम माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा ten thousand two hundred minus two hundred is equal to ten thousand, यानी टेन थाउज़ेंड करोड़ रुपए से हो जाएगा।